करेंगे वेक्टर की Exercise 10.2 और पहले आप 10.2 एक्सरसाइज का जो Introduction Lecture है वो कंप्लीट देख लो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। वो लेक्चर देखने के बाद इस एक्सरसाइज के 100% क्वेश्चन आप खुद से सोल्व कर पाओगे। तो पहले हर एक एक्सरसाइज का मैंने Introduction Lecture बनाया है, पहले वो देखो, उसमें कंप्लीट कॉन्सेप्ट सब डिटेल के अंदर मैंने समझाया है कि क्वेश्चन कैसे कैसे आएंगे, क्या क्या इसके अंदर कॉन्सेप्ट यूज होने वाले एक्सरसाइज में, मैंने सब वहाँ पे आपको डिटेल में बताया। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट स्टार्ट करेंगे एग्जाम्पल से। फोर्थ एग्जाम्पल में बच्चों क्या कहता है, आपको एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, show that these two vectors are equal. दो वेक्टर आपको मैंने बताया इक्वल कब होते हैं, जब उनके कोरस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स क्या होते हैं इक्वल, यानी कि आई जे के के जो कोफिशिएंट ए वेक्टर में है वही किस में होने चाहिए बच्चों, बी वेक्टर में। अपने को गिवन क्या है क्वेश्चन में, गिवन है A vector is equal to B vector. अगर ये दोनों वेक्टर इक्वल है तो मैं क्या ये कह सकता हूँ कि एक्स आई ए वेक्टर क्या है, X I plus two J plus Z K equal है ये किसके, two I plus Y J और प्लस के। अब ये दो वेक्टर इक्वल होने का मतलब ये होता है कि यहाँ पे आई का कोफिशिएंट और यहाँ पे जो आई का कोफिशिएंट है क्या होंगे बच्चों, दोनों इक्वल होंगे। यानी कि इधर आई का कोफिशिएंट x है, उधर कितना है टू, x और टू क्या हो गए इक्वल। यहाँ पे आई का j का कोफिशिएंट कितना है बच्चों y, और इधर j का कोफिशिएंट कितना है आपका टू, ये दोनों क्या होंगे इक्वल। यहाँ पे k का कोफिशिएंट कितना वन और यहाँ पे कितना है आपका z, तो z किसके इक्वल आ गया वन। और यही आपके इस क्वेश्चन के आंसर है। आपको एक्स वाई जेड निकालने थे, हमने निकाल दिए x y z। Fifth example देखो, कहता है ए वेक्टर और बी वेक्टर आपको दो दे रखे हैं। इज, इसका क्या मतलब होता है, ए वेक्टर की लेंथ या मैग्नीट्यूड और इसका बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड। कहता है क्या ये दो वेक्टर इक्वल है? इक्वल तो बिल्कुल भी नहीं है। इक्वल कब होते हैं, जब आई का कोफिशिएंट इस आई के कोफिशिएंट के इक्वल हो। इक्वल तो नहीं है, यहाँ पे आई का कोफिशिएंट वन है और यहाँ पे क्या है टू है। और मैंने आपको बताया हुआ है कि ये जरूरी नहीं है कि दो वेक्टर का मैग्नीट्यूड इक्वल अगर हो तो वो वेक्टर इक्वल हो। क्यों? इस क्वेश्चन के अंदर आपको मैग्नीट्यूड तो इक्वल मिलेंगे लेकिन वेक्टर इक्वल नहीं मिलेंगे। तो सॉल्यूशन करते हैं हम, दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालते हो। बताओ ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हो? आई का कोफिशिएंट कितना वन, वन का स्क्वायर, बीच में साइन, प्लस जे का कोफिशिएंट कितना टू, टू का स्क्वायर, तो ये कितना आ गया आपका वन प्लस फोर यानी कि रूट फाइव। ऐसे ही आप निकालो क्या बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ये कितना होगा बच्चों टू का स्क्वायर और प्लस वन का स्क्वायर, ये भी कितना हो जाएगा आपका रूट फाइव। तो here magnitude of A vector equal आ गया आपका magnitude of B vector, equal आ गया। लेकिन आपको पता है कि ये वेक्टर इक्वल नहीं है, but but A vector is not equal to B vector. क्यों इक्वल नहीं है, आप थोड़ा रीजन लिख दो, because the components The components are not same. इनके जो कंपोनेंट है ना वो सेम नहीं है। कंपोनेंट्स होते हैं बच्चों जो आई जे के के कोफिशिएंट होते हैं ना, उनको कंपोनेंट्स बोलते हैं। आप ये मत समझना कि यहाँ पे वन टू है, यहाँ पे भी वन और टू है, नहीं। आई का कंपोनेंट, आई का कोफिशिएंट आई के ही इक्वल होना चाहिए और जे का कोफिशिएंट जे के ही इक्वल होना चाहिए, तब हम बोलते हैं उनके कंपोनेंट सेम है। लेकिन यहाँ पे तो ऐसा नहीं है, तो इसलिए ये दो वेक्टर इक्वल नहीं है। तो आपको ये पता लग गया कि दो वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड इक्वल होने के बावजूद भी हो सकता है वो दो वेक्टर इक्वल ना हो। तो ये जरूरी नहीं है कि मैग्नीट्यूड अगर इक्वल होगा तो दो वेक्टर भी क्या होंगे बच्चों, इक्वल होंगे। अब देखो एग्जाम्पल सिक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यूनिट वेक्टर वाला तो क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के लिए। Find a unit vector in the direction of a vector. अगर आपको किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर निकालना हो तो इस वेक्टर को देखो, डायरेक्शन तो यही लेनी है, बस इसको लेंथ से क्या कर दो, डिवाइड। ये होता है, देखो इस वेक्टर की मान लो इतनी लेंथ है और आपको इसी डायरेक्शन में चलना है। एक बच्चा यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ तक चला गया है ना, इस डायरेक्शन में यहाँ तक चला गया। आपको इसी डायरेक्शन में चलना है, डायरेक्शन चेंज नहीं करनी, लेकिन आपको यूनिट डायरेक्शन चलनी है, मतलब कि एक किलोमीटर जाना है। मान लो ये बच्चा जो गया है ना, इस वेक्टर की लेंथ बताओ कितनी है, ए वेक्टर की लेंथ या मैग्नीट्यूड कितना है यहाँ पे, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन और प्लस में कितना आ गया बच्चों, वन का स्क्वायर वन, यानी कि रूट फोर्टीन। मैं ये कहता हूँ ये बच्चा जो गया है वो रूट फोर्टीन किलोमीटर गया है, है ना। मान लेते हैं कितना है ये, रूट फोर्टीन किलोमीटर गया है। आप कहते हो कि मैं तेरे पीछे पीछे आ रहा हूँ, बट मैं सिर्फ कितना जाऊंगा, एक किलोमीटर जाऊंगा। यूनिट डायरेक्शन, यूनिट लेंथ, यानी कि सिर्फ मैं एक किलोमीटर जाऊंगा। तो आप मेरे को ये बताओ, अगर इस पूरी डिस्टेंस को रूट फोर्टीन को आप रूट फोर्टीन से ही डिवाइड कर दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, वन। यानी कि किसी भी वेक्टर को आप उसकी लेंथ से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो वो उसी डायरेक्शन में आपको एक यूनिट वेक्टर देगा, यानी कि इतना वेक्टर आ जाएगा आपका इस डायरेक्शन में। इसको क्या नाम देते हैं स्पेशली, ए कैप। इसको क्या बोलते हैं, ए कैप। ए कैप क्या होता है बच्चों, ए कैप होता है ए यूनिट वेक्टर। कैप का मतलब यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर के लिए कैप लगाते हैं, लेकिन किस डायरेक्शन में, in the direction of, in the direction of A vector. A vector की डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर होता है उसको क्या बोलते हैं, ए कैप। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए वेक्टर को डिवाइड कर दो इसके मैग्नीट्यूड से, यानी कि ए वेक्टर अपॉन में length of A vector. A vector कितना बताओ, two i plus three j plus k, और इसकी लेंथ कितनी आई, रूट फोर्टीन। चाहे तो इतना छोड़ दो या हर एक कंपोनेंट को अलग अलग डिवाइड कर दो। टू को रूट फोर्टीन से अलग कर दो, थ्री को रूट फोर्टीन से बच्चों अलग कर दो, और वन को रूट फोर्टीन से अलग डिवाइड कर दो, और ये आपका क्या हो जाएगा, यूनिट वेक्टर हो जाएगा in the direction of A vector. बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
सेवंथ क्वेश्चन देखो अब। अब ये कहता है find a unit vector in the direction of this vector that has magnitude seven. अब की बार आपको यूनिट वेक्टर नहीं निकालना। देखो एक बच्चा इतनी दूर चल के गया, ए वेक्टर है मान लो, ये ए वेक्टर कितना दे रखा है आपको क्वेश्चन में, ए वेक्टर है बच्चों आई माइनस के टू जे। अब मैं कहता हूँ लेंथ ऑफ ए वेक्टर निकाल लो, इसकी तो आपको जरूरत पड़े ही पड़ेगी। वन का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर, ये कितना हो गया रूट फाइव, यानी कि एक बच्चा जो है ना इस डायरेक्शन में रूट फाइव किलोमीटर गया। अच्छा रूट फाइव कितना होता है, टू से थोड़ा सा ज़्यादा होता है, लेकिन आप जाना चाहते हो सेवन यूनिट, मतलब कि आप जाना चाहते हो इसी डायरेक्शन में कितने किलोमीटर, सात किलोमीटर, तो बढ़ जाओ आगे, इसी डायरेक्शन में आगे चलते जाओ आगे चलते जाओ, कितना जाना है आपने बच्चों, सेवन किलोमीटर जाना है, है ना, कितना जाना है, सेवन किलोमीटर जाना है। डायरेक्शन तो वही होगी। इस वेक्टर को आप पहले क्या निकाल लो, इसका यूनिट वेक्टर निकाल लो, यानी कि इसी डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर निकाल लो, कितना, ए कैप। यूनिट वेक्टर का मतलब क्या होता है, ये लेंथ कितनी होगी, वन किलोमीटर। अब अगर आपको सेवन किलोमीटर जाना है तो इस यूनिट वेक्टर की लेंथ को सेवन से मल्टीप्लाई कर देना, वो सेवन किलोमीटर आ जाएगी। कहने का मतलब आप क्या निकाल लो, ए कैप निकाल लो पहले। ए कैप क्या होता है, कितनी भी आपको मैग्नीट्यूड का वेक्टर निकालना हो पहले यूनिट वेक्टर निकाल लो, एक की लेंथ निकाल लो, है ना, यानी कि यूनिट वेक्टर वाला वेक्टर निकालो जिसकी यूनिट लेंथ हो। तो ये वेक्टर क्या है आपका आई माइनस टू जे, और इसको रूट फाइव से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, यानी कि one by root five I और माइनस में two by root five J. ये आपका आ गया यूनिट वेक्टर जो ए वेक्टर की डायरेक्शन में है। लेकिन अब आपको यूनिट वेक्टर नहीं चाहिए, एक ऐसा वेक्टर चाहिए जिसकी लेंथ कितनी हो, सेवन यूनिट। इसकी लेंथ वन है और आपको सेवन यूनिट की चाहिए, तो मतलब सेवन से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो इसको बच्चों, सेवन से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। इसकी लेंथ आप निकाल के देखोगे ना तो आपकी कितनी आएगी, ये आपकी सेवन से मल्टीप्लाई कर देना, सेवन टू जा फोर्टी लिख देना, तो बस ये इसका आंसर आ जाएगा। यानी कि यूनिट वेक्टर को अगर आप सेवन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो एक ऐसा वेक्टर आएगा जिसकी लेंथ कितनी होगी, सेवन यूनिट्स होगी। निकाल के दिखाऊं मैं आपको, ये जो वेक्टर है ना, ये वाला वेक्टर, इसकी लेंथ निकालो, सेवन आएगी। देखो सेवन बाई रूट फाइव का होल स्क्वायर और plus fourteen by root five का होल स्क्वायर। आप सोल्व करके देखो इसका कितनी आएगी लेंथ इसकी। ये आ गया फोर्टी नाइन बाई फाइव और फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है आपका, फोर्टीन का होता है वन नाइन्टी सिक्स, और ये कितना हो गया आपका बच्चों, फाइव हो गया। तो ये कितना हो गया two forty five by five, यानी कि फाइव फोर जा फोर्टी नाइन आ गया। यानी इसकी लेंथ आप कैसे है फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन का स्क्वायर रूट कितना होता है सेवन, तो इस वेक्टर की लेंथ कितनी आएगी सेवन। सिंपल सी बात है, इसकी लेंथ वन है और आप इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो नया वेक्टर जो आएगा उसकी लेंथ कितनी होगी, सेवन होएगी। अब ये देखो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बस आपको एक ही कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए जो मैंने आपको Introduction Lecture में बताया है डिटेल में।
आपको यूनिट वेक्टर निकालना है किसकी डायरेक्शन में, बस आपको ये देखना है किसकी डायरेक्शन में, in the direction of the sum of the vector this and this, मतलब कि ना तो ए वेक्टर की डायरेक्शन में जाना, ना ही बी वेक्टर की डायरेक्शन में जाना, बल्कि इन दोनों वेक्टर का जो सम होगा ना और जो नया वेक्टर आएगा निकल के उसकी डायरेक्शन में जाना है। तो पहले तो आप है ना ए प्लस बी निकालो, पहले तो जिस वेक्टर की डायरेक्शन में आपको जाना है ना, पहले तो वो वेक्टर निकालो बच्चों, ठीक है। A vector plus B vector, तो वही मैंने आपको बताया हुआ है दो वेक्टर को कैसे ऐड करते हैं, बिल्कुल ईजी होता है। कॉरस्पॉन्डिंग कंपोनेंट को क्या कर देते हैं, बस ऐड कर देते हैं, यानी आई का कोफिशिएंट, जैसे हम ये मान लो ऐसे करते हैं ना, two x plus two y minus five z plus two x plus y plus three z, उसको कैसे ऐड करते हैं, एक्स लाइक टर्म को आपस में ऐड करते हैं। तो two i plus two i कितना हो गया, four i, two i two j plus j कितना हो गया आपका थ्री जे, और ये माइनस फाइव है प्लस थ्री, तो माइनस के टू आ जाएगा, माइनस के टू के। अब आपको जो है ना इस वेक्टर की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर चाहिए, कौन से वेक्टर की डायरेक्शन में, ए प्लस बी वेक्टर की डायरेक्शन में। आप मेरे को ये बताओ, ये भी तो एक वेक्टर ही है ना, ये भी तो एक वेक्टर है, इसको आप सी वेक्टर नाम दे दो। कंफ्यूजन से बचने के लिए इसको मैं क्या नाम दे देता हूँ बच्चों, एक सी वेक्टर नाम दे देता हूँ, ठीक है। इसको मैंने क्या मान लिया, सी वेक्टर मान लिया ए प्लस बी को। वेक्टर ही तो है, नाम ही तो मैंने देना है, इसका नाम मैंने इसकी जगह क्या मान लिया, सी वेक्टर मान लिया। अब अपने को क्या फाइंड आउट करना है बचाओ, अब अपने को फाइंड आउट करना है ए यूनिट वेक्टर, एक यूनिट वेक्टर निकालना है किसकी डायरेक्शन में, in the direction of C vector, in the direction of C vector, क्योंकि मैंने इसको नाम क्या दे दिया, सी वेक्टर। और वो क्या होता है, सी वेक्टर को उसकी लेंथ से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड कर दो, है ना। सी कैप ऐसे ही तो निकालते हैं। सो सी कैप क्या होगा अपना, सी वेक्टर जो आया है ना अपना, इन दोनों का sum four i plus three j minus two k, इसको डिवाइड कर दो बच्चों किससे, इसकी लेंथ से। फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन। बच्चे इसमें मिस्टेक कर देते हैं, यहाँ माइनस लगा देते हैं, माइनस नहीं लगाना प्लस लगाना, ठीक है। और टू का माइनस टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, तो ये कितना आ गया नीचे बताओ, रूट ट्वेंटी नाइन आ गया। तो हर एक को रूट ट्वेंटी नाइन से डिवाइड कर दो, four by root twenty nine i plus three by root twenty nine j minus two by root twenty nine k. यही आपके इस क्वेश्चन का आंसर है। बस आपको जिस वेक्टर की डायरेक्शन में चाहिए ना यूनिट वेक्टर, पहले तो वो वेक्टर निकाल लो, ठीक है, फिर उस वेक्टर को उसकी लेंथ से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। अब देखो आपका नाइन्थ क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में कहता है इस वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो लिखो और फिर इसके डायरेक्शन कोसाइन। तो बिल्कुल आसान होता है क्वेश्चन। ए वेक्टर आपको दे रखा है i plus j minus two k, साथ साथ में आप ना इसकी लेंथ तो निकाल ही लिया करो, मैग्नीट्यूड तो निकाल ही लो। वन का स्क्वायर, जे का कोफिशिएंट वन प्लस का साइन बीच में माइनस टू का स्क्वायर, ये कितना आ गया रूट सिक्स आ गया। अब आपको अगर निकालने हो क्या डायरेक्शन रेशियोज, डायरेक्शन ratios of A vector बच्चों वो तो क्या होते हैं जो आई जे के के कंपोनेंट होते हैं, यानी कि वन वन और माइनस टू, ये तो होते हैं डायरेक्शन रेशियो। अगर आपको निकालने हो डायरेक्शन कोसाइंस, डायरेक्शन कोसाइंस का क्या मतलब होता है बच्चों, आपके जो ये कंपोनेंट निकले हैं ना वन वन और माइनस टू, इन तीनों को डिवाइड कर दो किससे, इस ए वेक्टर की लेंथ से, यानी कि रूट सिक्स से। इन तीनों को रूट सिक्स से डिवाइड कर दो, यही आपके क्या आ जाएंगे, डायरेक्शन कोसाइन आ जाएंगे। अगर आपको वेरिफिकेशन करनी हो तो वेरिफिकेशन कर लो। वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन में ये क्या होता है बच्चों, एल होता है, ये क्या होता है एम, डायरेक्शन कोसाइन के स्पेशल नाम होता है ना एल एम एन, तो L square plus M square plus N square निकालना। डायरेक्शन कोसाइन में इन तीनों का सम कितना होता है, वन होता है, ठीक है। हम निकाल के देखें, वन बाई रूट सिक्स इसका whole square plus one by root six इसका whole square plus minus two by root six इसका होल स्क्वायर। देखो one by six plus one by six plus four by six, six by six यानी कितना आ गया वन। और यही होती है वेरिफिकेशन। तो आप एक बार चेक भी करके देख सकते हो कि आपका आंसर ठीक है बिल्कुल। ये देखो 10th क्वेश्चन, ये बिल्कुल आसान है। आपको वेक्टर निकालना है जो इन दो पॉइंट को ज्वाइन करने से बनता है, directed from P to Q, मतलब पहले P और फिर Q। इनिशियल पॉइंट क्या है इसका बच्चों, P है। ये जरूर देखना होता है क्योंकि PQ vector और QP vector आपको पता है दोनों अलग-अलग होते हैं। इनिशियल पॉइंट और ये टर्मिनल पॉइंट। इनिशियल पॉइंट क्या है बच्चों, P, जिसके कोऑर्डिनेट है टू थ्री जीरो, और ये क्या है आपका minus one minus two minus four. आपको निकालना क्या है, वेक्टर निकालना है इन दो पॉइंट को ज्वाइन करने से, directed from P to Q, मतलब P से लेके Q तक जाना है। P Q vector, P Q vector का फॉर्मूला क्या होता है, देखो इसका पोजीशन वेक्टर में से इसका पोजीशन वेक्टर क्या है, माइनस कर दो, यानी कि position vector of point Q minus position vector of point P। तो बस देखो ये इनके कंपोनेंट माइनस कर दिया, अगर आप ये मान लो माइनस वन, इसमें से टू को माइनस करना है यानी कि माइनस टू, फिर माइनस टू माइनस थ्री, फिर माइनस फोर और माइनस जीरो, ये आपका आंसर आ गया minus three minus five minus four. ये क्या आ गया बच्चों आपका पी क्यू वेक्टर आ गया। अगर अच्छा अब आपके आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको, पी क्यू वेक्टर को क्या लिखोगे, minus three I component form में लिख दो, माइनस के फाइव जे माइनस के फोर के, क्योंकि किसी भी पॉइंट को आप कंपोनेंट फॉर्म में लिखोगे तो ऐसे लिखते हैं वेक्टर की फॉर्म में, ठीक है। अब अगर आपको इसकी लेंथ भी निकालनी हो, अगर आपको इस वेक्टर की लेंथ निकालनी पड़ जाए तो कैसे निकालोगे बताओ, निकाल लो। माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और माइनस फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी, यानी कि रूट फिफ्टी आ गया। और रूट फिफ्टी को क्या बोलते हैं, ट्वेंटी फाइव इंटू टू यानी कि फाइव रूट टू। अगर आपसे बच्चों इसकी लेंथ भी पूछ ली जाए तो फाइव रूट टू आएगी, क्योंकि किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो आप निकाल ही सकते हो।
इलेवेंथ क्वेश्चन में देखो, ये सेक्शन फॉर्मूले का क्वेश्चन है। आपको दो पॉइंट दे रखे हैं पी और क्यू, जिनका पोजीशन वेक्टर ओपी वेक्टर दे रखा है आपको और ओ क्यू वेक्टर दे रखा है। Find the position vector of a point R. आपको आर का पोजीशन वेक्टर निकालना है जो इस लाइन पी क्यू को डिवाइड करता है बच्चों टू रेशियो वन में, एक बार इंटरनली और एक बार एक्सटर्नली। तो मैंने आपको सेक्शन फॉर्मूला पूरा सिखा रखा है। सेक्शन फॉर्मूले के अंदर क्या होता है, देखो आप ऐसे डायग्राम बनाया करो छोटा सा। ये ये पॉइंट है पी, ये पॉइंट है बच्चों क्या क्यू, ये है मान लो ओरिजिन, ये क्या है मान लेते हैं ओरिजिन। तो आप क्या करते हो, इस पी को ओरिजिन से ज्वाइन कर दो और इस क्यू को ओरिजिन से ज्वाइन कर दो, क्योंकि डायग्राम बना के अगर पूरा क्वेश्चन आप एग्जाम में सोल्व करोगे ना तो एग्जामिनर का मन ही नहीं करेगा कोई नंबर काटने का। ओ से लेके पी तक और ओ से लेके क्यू तक, ये इसके क्या होते हैं बच्चों, पोजीशन VECTORS होते हैं। ओपी का पोजीशन वेक्टर कितना है बताओ, ओपी कितना है यानी कि पी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर ये दे रखा है आपको, और क्यू पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या है बच्चों, A vector plus B vector. R point इसको इंटरनली डिवाइड करता है टू रेशियो वन में, तो आर पॉइंट इसके कहीं बीच में होगा। ये आर पॉइंट है बच्चों, इसको बांटता है ये टू रेशियो वन में। तो आप बताओ मेरे को कि आर पॉइंट का पोजीशन वेक्टर क्या होगा, हम क्या लिखेंगे, position vector of point R. देखो सेक्शन फॉर्मूले के अंदर हम क्या करते हैं, मैंने आपको बता रखा है कि इस वाले पॉइंट की, ये देखो मैं यहाँ बना देता हूँ, इस टू की मल्टीप्लाई करते हो इसके पोजीशन वेक्टर से, उल्टा करते हैं ना, वन की मल्टीप्लाई करते हो इसके पोजीशन वेक्टर से, और दोनों को ऐड कर दो। टू की मल्टीप्लाई करो ए प्लस बी वेक्टर और प्लस करो one into three A minus two B, three A minus के टू बी वेक्टर, और नीचे क्या होता है बच्चों, इन दोनों रेशियो का सम है ना, रेशियो क्या है टू रेशियो वन, इन दोनों टर्म को ऐड कर दो, ऊपर देखो मल्टीप्लाई करो, क्या आ गया आपका two vector plus two B vector plus one से मल्टीप्लाई करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, नीचे क्या आ गया थ्री, ये टू बी से टू बी कट गया, ऊपर क्या आ गया आपका देख लो एक बार two A minus three B, हाँ सही है। तो अब क्या आएगा, ऊपर ये कट गया तो five A vector upon three A vector, ये आपका क्या आ गया आंसर आ गया, ये पोजीशन वेक्टर आ गया किसका बच्चों, पॉइंट आर का। अब सेकंड पार्ट में हमारे को क्या करना है, एक्सटर्नल डिवीजन। एक्सटर्नल डिवीजन के लिए मैंने आपको बताया हुआ है, सिर्फ हम इस रेशियो में से इसको टू रेशियो वन को या तो माइनस टू रेशियो वन मान लो या फिर टू रेशियो माइनस वन मान लो, एक टर्म को क्या कर दो, नेगेटिव कर दो, ठीक है। फॉर एक्सटर्नल डिवीजन दो क्वेश्चन है ये पेपर में एक आएगा, लेकिन कोई भी पूछ सकते हैं एग्जामिनर, तो इसलिए आपको दोनों आना चाहिए। एक्सटर्नल डिवीजन के लिए बच्चों हम क्या करते हैं, वही आप डायग्राम बनाओ, ये ओ है, ये पी है, ये क्यू। अब की बार जो आर पॉइंट होगा ना, इस लाइन से बाहर लाई करेगा, है ना, पी क्यू लाइन सेगमेंट के बाहर होगा। तो ये पोजीशन वेक्टर है, ये पोजीशन वेक्टर है, और ये आपका क्या होगा बच्चों, आर पॉइंट हो गया, ये इसका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा। तो बताओ पी का पोजीशन वेक्टर आपको क्या दे रखा है, three A minus two B vector और क्यू का पोजीशन वेक्टर क्या है, A vector plus B vector. आपको आर का पोजीशन वेक्टर निकालना है और ये रेशियो कितना है बच्चों, माइनस टू रेशियो वन। तो हम फिर वही तरीका वही रहेगा हमारा, पोजीशन वेक्टर ऑफ आर क्या होता है फॉर्मूला बताओ। फिर वही आप इसको है ना कंफ्यूज ना हो इसलिए एक बार इसको यहीं लिख देता हूँ मैं, ठीक है। ऐसे ही करना है सेम, इसकी मल्टीप्लाई इससे की थी, इसकी मल्टीप्लाई इससे। अब की बार बस टू की जगह क्या आ गया, माइनस टू आ गया, बाकी कुछ भी चेंज नहीं आएगा पीछे वाले क्वेश्चन से। और इसमें plus one into three A vector minus two B vector, नीचे इन दोनों का सम माइनस टू और वन का सम, ऐसे ही लिखते हैं। तो देखो ऊपर क्या आ गया अब की बार, minus two A vector minus two B vector plus three A vector minus two B vector, और नीचे क्या आ गया बच्चों, माइनस वन आ गया ना। अब देखो ऊपर क्या आ गया आपका, देखो ध्यान से, ऊपर आपका बच्चों क्या आएगा, थ्री ए में से टू ए गया ए वेक्टर माइनस के फोर बी वेक्टर और अपॉन में माइनस वन। ऊपर माइनस को लेके काट दो, फोर बी वेक्टर को प्लस कर दो, इसको माइनस कर दो, है ना। यही आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। यानी कि आपका जो पोजीशन वेक्टर आ गया आर पॉइंट का, वो बच्चों कितना आ गया, वो आ गया फोर बी वेक्टर माइनस के ए वेक्टर। बिल्कुल आसान क्वेश्चन होता है, सिर्फ आपको सेक्शन फॉर्मूला अच्छे से आना चाहिए। अब इस क्वेश्चन में देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे आसान क्वेश्चन है। इसमें कहता है शो करो कि ये जो तीन पॉइंट है ना, ये राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टिसेस है। बच्चों आप छोटी क्लासों में 10th क्लास से ये क्वेश्चन आ रहा है, उसमें क्या होता था, बस टू डायमेंशन ज्योमेट्री हम पढ़ते हैं कि तीन पॉइंट एक राइट ट्रायंगल बनाते हैं। तो राइट ट्रायंगल में क्या लगती है हमेशा, पाइथागोरस थ्योरम। आपको ये पता है कि आप तीनों साइड्स की लेंथ निकाल लो, मान लो ये ट्रायंगल है ए बी सी, आप तीनों साइड की लेंथ निकाल लो और ये प्रूव कर दो कि इसमें ए सी स्क्वायर इक्वल है आपका ए बी स्क्वायर प्लस में बी सी स्क्वायर, है ना। तब ये कोऑर्डिनेट्स किसके होंगे आपके, ये वर्टिसेस जो होंगे ये राइट ट्रायंगल के ही होंगे। अच्छा जरूरी थोड़े कि ए सी ही हाइपोटेन्यूज होगा, मतलब कि तीनों साइड्स की लेंथ निकाल लो, उनका क्या कर लो बच्चों, स्क्वायर कर लो, उनका क्या कर लो, स्क्वायर कर लो। अगर मैं क्या कहता हूँ, तीनों की लेंथ निकाल के उनका स्क्वायर कर लो, अगर एक साइड का स्क्वायर बाकी दो साइड्स के स्क्वायर के इक्वल आ गया तो आपकी ये ट्रायंगल हमेशा ही क्या होगी बच्चों, राइट ट्रायंगल होगी, होगी ना राइट ट्रायंगल। तो हम करते हैं क्वेश्चन को, देखो पाइथागोरस थ्योरम लगानी है सिर्फ आपको। पहले आपको ये ए बी सी तीन पॉइंट दे रखे हैं, आप vectors निकाल लो, ए बी वेक्टर निकाल लो, बी सी वेक्टर, क्योंकि ये तो वर्टिसेस है। देखो ये ऐसा क्वेश्चन है, मैं आपको समझा देता हूँ। ये ट्रायंगल है, ये पॉइंट ए है, इसके वर्ट इसका पोजीशन वेक्टर दे रखा है ये, तो मतलब इसके वर्टिसेस क्या होंगे, two minus one one. I J K के कंपोनेंट लिख रहा हूँ, ठीक है। बी के क्या होंगे, देखो बी के वन माइनस थ्री माइनस फाइव, और सी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों, थ्री माइनस फोर और माइनस फोर। आप जैसे ए बी की लेंथ निकालते हो, डिस्टेंस फॉर्मूले से निकालते हो ना, बिल्कुल सेम वैसे ही निकालना है, ठीक है। बस यहाँ पे क्या करना है, वेक्टर की फॉर्म में शो करना है, ताकि उनको ये ना लगे कि हमने प्लस वन वाली थ्री डी का इसके अंदर यूज किया है डिस्टेंस फॉर्मूले का। तो ए बी वेक्टर निकालो। ए बी वेक्टर क्या होता है बच्चों, position vector of point B minus position vector of point A. मतलब कि क्वेश्चन इजी है, बस थोड़ा सा लिख के दिखाना पड़ेगा अपने को, ठीक है। तो देखो इसमें से इसको माइनस करना है अपने को, आई में से टू आई को माइनस करेंगे, आई में से टू आई को माइनस करेंगे तो क्या आएगा बच्चों, माइनस आई, माइनस के थ्री जे में से माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, यानी कि माइनस के टू जे बच जाएगा। और माइनस फाइव के में से के माइनस करोगे तो माइनस के क्या आ जाएगा आपका, सिक्स के आ जाएगा। ये क्या आ गया आपका, आपका ए बी वेक्टर। अब निकाल लो आप क्या बच्चों, B C vector. B C देखो सी में से बी माइनस करेंगे तो आपको अगर कंफ्यूजन है ना, पहले सी वेक्टर लिख लिया करो, सी पॉइंट का जो पोजीशन वेक्टर है इसमें से माइनस माइनस करोगे तो ब्रैकेट लगाया करो, ठीक है। अब आप खुद जानते हो कि जब आप इस ब्रैकेट को हटाओगे तो क्या आएगा, साइन चेंज होएंगे, माइनस के आई और ये प्लस हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस हो जाएगा। अब आप इसको सिंप्लीफाई करो, टू आई और माइनस के जे और प्लस के क्या आगे के, ये आ गया आपका बी सी वेक्टर। अब सी ए वेक्टर निकाल लो, सी ए वेक्टर यानी पहले ए वेक्टर, ए, ए के पोजीशन वेक्टर फिर सी का पोजीशन वेक्टर है ना। ए का पोजीशन वेक्टर क्या है बच्चों, two i minus j plus k minus position vector of C, ये कितना है आपका three i minus four j minus के फोर के, माइनस तो कर ही लोगे, इसको ब्रैकेट खोलोगे तो ये क्या आएगा आपका माइनस के आई, ये minus minus plus four j में से जे गया थ्री जे और ये प्लस बन जाएगा, क्या बन जाएगा फाइव के, ये आ गया। अब बच्चों इन तीनों वेक्टर्स की क्या निकाल लो आप, लेंथ निकाल लो, है ना। ए बी वेक्टर की लेंथ निकालो, लेंथ आपको निकालनी आती है मैग्नीट्यूड, ये कितना होएगा माइनस वन का स्क्वायर वन, माइनस टू का स्क्वायर फोर और माइनस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, यानी कि रूट फोर्टी वन आ गया। अच्छा साथ साथ में क्या है स्क्वायर भी निकाल लिया करो, क्योंकि अपने को पाइथागोरस थ्योरम लगानी है, है ना, उसमें किसी भी साइड की लेंथ का स्क्वायर होता है, ये रूट फोर्टी वन का स्क्वायर फोर्टी वन आ जाएगा। ऐसे ही बी सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालो, बी सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड आप निकालोगे four plus one plus one root six, इसका क्या करोगे स्क्वायर करोगे, इसका बच्चों स्क्वायर करोगे कितना आ गया सिक्स। ऐसे सी ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाल लो, देखो इसका मैग्नीट्यूड निकालो, इसका वन, थ्री का स्क्वायर नाइन, फाइव का स्क्वायर कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, ये कितना आ गया रूट थर्टी फाइव, इसका स्क्वायर निकालोगे सी ए वेक्टर की लेंथ का स्क्वायर कितना आएगा थर्टी फाइव। अब आप यहाँ पे खुद देख लो, क्या ये जो चीज़ है वो इन दोनों के सम के इक्वल है, यानी कि मैं कह सकता हूँ कि ए बी वेक्टर का जो स्क्वायर है वो किसके इक्वल है बच्चों, बी सी वेक्टर का स्क्वायर, बी सी वेक्टर की लेंथ का square plus length of C A vector का square. So triangle A B C is a right triangle, और यही आपको प्रूव करना था, बस एग्जाम में आपको इतना प्रूव करना है। अच्छा ये और पूछ सकता है इसमें कि राइट ट्रायंगल तो है लेकिन कौन सा वर्टेक्स पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो बच्चों जो सबसे बड़ी साइड होती है आपको पता है वो हाइपोटेन्यूज होता है, है ना। यहाँ पे सबसे बड़ी साइड कौन है बताओ, ए बी, तो ये ए बी है तो बच्चों ये सी बच गया ना, ये क्या बच गया आपका सी, तो यहाँ पे साथ साथ में ये भी लिख दो एंगल सी कितना है 90 डिग्री। तो ये क्वेश्चन आप इस तरीके से बिल्कुल आसानी से कर सकते हो, हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है।
अब आपका देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर वन, अब हमारी एक्सरसाइज स्टार्ट होगी 10.2। हम सारे के सारे एग्जाम्पल, सारे क्वेश्चन करेंगे ताकि आपका कॉन्सेप्ट 100% बिल्डअप हो जाए। इसके तीन क्वेश्चन, तीन पार्ट है, इन तीनों वेक्टर का आपको क्या निकालना है बच्चों, मैग्नीट्यूड। तो बहुत आसान होता है, ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड आप निकालोगे तो बताओ क्या होगा। ये ए वेक्टर दे रखा है आपको, लेंथ ऑफ ए वेक्टर इसका वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, तो कितनी आएगी, रूट थ्री आएगी। ये क्या हो गया बच्चों, आपकी ए वेक्टर की लेंथ आ गई। अब आपको सेकंड पार्ट करके दिखा देता हूं मैं। इसमें बी वेक्टर की लेंथ निकालनी है आपको। बी वेक्टर की लेंथ कितनी होगी, देखो टू का स्क्वायर मैं सीधा लिख रहा हूँ फोर, माइनस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, तो ये कितना हो गया root sixty two. Root sixty two आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब हम निकालते हैं थर्ड। थर्ड क्वेश्चन में सी वेक्टर की लेंथ निकालते हैं हम, length of C vector, square root का सिंबल लगाओ, वन बाई रूट थ्री का क्या लिखोगे, स्क्वायर लिखोगे, plus one by root three का क्या लिखोगे, स्क्वायर लिखोगे, plus minus one by root three का स्क्वायर। लेकिन स्क्वायर के अंदर तो माइनस हो चाहे प्लस, उससे फर्क ही नहीं पड़ता। ये वन बाई रूट थ्री, ये वन बाई रूट थ्री, ये भी वन बाई रूट थ्री, यानी कि सॉरी थ्री आएगा ना नीचे, थ्री बाई थ्री आ गया, और ये क्या होता है वन, और वन का स्क्वायर रूट कितना होता है बच्चों, वन। तो इसका मैग्नीट्यूड कितना आ गया आपका, वन आ गया, खत्म क्वेश्चन। अब देखो ये अगले दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको दो अलग अलग वेक्टर लिखने हैं, डिफरेंट वेक्टर लिखने हैं जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो। बच्चों मैं कहता हूँ दो क्या, अगर आपसे बीस भी पूछ लेना तब भी मैं आपको आसानी से लिखना सिखा दूंगा। दो अलग अलग वेक्टर, डिफरेंट वेक्टर, लेकिन मैग्नीट्यूड क्या हो, सेम। लेट कर लो आप ए वेक्टर को, आप अपनी मर्जी से कुछ भी मान लो, है ना, आई प्लस में जे और प्लस में के, यही मान लो सबसे आसान। और बी वेक्टर को आप मान लो बच्चों, देखो मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए। मैग्नीट्यूड सेम होने का मतलब इसका मैग्नीट्यूड कितना है आप मेरे को बताओ, लेंथ ऑफ ए वेक्टर कितनी है, one plus one plus one, यानी कि रूट थ्री। अब एक ऐसा वेक्टर लिख दो जिसका मैग्नीट्यूड तो रूट थ्री हो लेकिन वो वेक्टर इससे अलग हो, मतलब कि इनके जो कंपोनेंट है ना वन वन वन, ये नहीं होने चाहिए। मैं कहता हूँ एक को माइनस वन बना दो, एक को बच्चों माइनस वन बना दो, तो बताओ क्या ये दो वेक्टर इक्वल है? इक्वल नहीं है। वेक्टर इक्वल कब होते हैं? जब आई का कंपोनेंट आई के कंपोनेंट के इक्वल हो, जे का जे के, के का के के, इक्वल नहीं है क्योंकि यहाँ पे वन है और यहाँ पे क्या है माइनस वन। लेकिन बच्चों, लेकिन इनकी लेंथ इक्वल है। देखो यहाँ पे ये मत सोच लेना ये माइनस वन आएगा, माइनस वन का स्क्वायर आता है ना, और वन का स्क्वायर आता है और वन का स्क्वायर, लेंथ तो इसकी भी रूट थ्री होगी, लेकिन ये वेक्टर क्या है बच्चों, नॉट इक्वल। हेयर आप लिख देना, हेयर दोनों का मैग्नीट्यूड तो क्या है सेम है, but vector A is not equal to vector B. ठीक है, मैं आपको और एग्जांपल दे देता हूँ, कितने भी एग्जांपल ले लो। अनदर एग्जांपल, लेट कर लो आप ए वेक्टर को मान लो two i plus three j plus four k, है ना। बी वेक्टर को देखो, इनके जो कंपोनेंट है ना वो कितने हैं, टू थ्री फोर। इन टू थ्री फोर को इंटरचेंज कर दो आप आपस में, कहीं कर दो, चाहे टू की जगह क्या लिख दो, थ्री लिख दो, है ना, यानी कि लेंथ सेम आनी चाहिए। थ्री की जगह क्या लिख दो बच्चों, टू लिख दो, ये लो, इनकी दोनों की लेंथ क्या आएगी, सेम आएगी, लेकिन वेक्टर क्या है, ये दोनों अलग अलग है। तो कितने भी एग्जाम्पल ले लो जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो और लेंथ लेंथ क्या हो सेम, लेकिन वो वेक्टर अलग अलग हो। इसमें क्या कहता है, वही दो डिफरेंट वेक्टर लिखने हैं लेकिन जिसकी डायरेक्शन सेम हो। बच्चों डायरेक्शन सेम का मतलब देखो ये होता है, एक लड़का इस डायरेक्शन में गया, इसको नाम दे दिया हमने ए वेक्टर, और दूसरा लड़का भी इसी डायरेक्शन में गया, मतलब इसकी पैरेलल डायरेक्शन में है ना, लेकिन उनकी लेंथ क्या हो बच्चों, अलग अलग होनी चाहिए क्योंकि वेक्टर डिफरेंट है। तो इनकी लेंथ क्या होगी, मान लो अलग अलग होगी। देखो ये छोटा है और ये क्या है बड़ा, तो मैं क्या करता हूँ, लेट कर लो ए वेक्टर को आप अपनी मर्जी से कुछ भी मान लो, टू आई मान लो, प्लस फोर जे मान लो, प्लस के थ्री के मान लो, है ना। ये इनकी डायरेक्शन सेम होनी चाहिए। डायरेक्शन सेम का मतलब बच्चों ये ए वेक्टर पैरेलल होना चाहिए बी वेक्टर के, और मैंने आपको बताया है वेक्टर पैरेलल होने का मतलब उनके जो डायरेक्शन रेशियो होते हैं वो क्या होते हैं, प्रोपोर्शनल। मैं ये कह रहा हूँ बच्चों, आप इस वेक्टर को है ना टू से मल्टीप्लाई कर दो, ए वेक्टर को टू से मल्टीप्लाई करना, यानी कि हर एक एलिमेंट को टू से मल्टीप्लाई करो, four i plus sixteen plus eight j, sorry sixteen नहीं, टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ मैं, तो कितना आएगा एट जे और प्लस में कितना आ जाएगा सिक्स के। ये जो बी वेक्टर और ए वेक्टर है ना, इनकी डायरेक्शन क्या है दोनों की सेम। डायरेक्शन सेम का मतलब होता है बच्चों ये वेक्टर क्या है, मान लो कोलिनियर वेक्टर है, इनके देखो डायरेक्शन रेशियो देखना, टू बाई इनका जो रेशियो है फोर बाई एट और थ्री बाई सिक्स, ये तीनों क्या है इक्वल है, मतलब कि सेकंड वाला वेक्टर पहले का डबल है, डबल ले लो, ट्रिपल ले लो, हाफ ले लो, माइनस टू टाइम्स ले लो, ये ऐसे वेक्टर होंगे जिनकी डायरेक्शन क्या है सेम है, लेकिन बच्चों आपका क्या है डिफरेंट है। ये क्यों डिफरेंट क्यों है, क्योंकि इनकी लेंथ क्या आ जाएगी अलग अलग आएगी ना, इसकी लेंथ अलग है, इसकी लेंथ क्या है अलग है। कितने भी एग्जाम्पल ले लो, मैं और एग्जाम्पल दे देता हूँ आपको, अनदर एग्जाम्पल आप बच्चों ऐसे भी ले सकते हो, ए वेक्टर है मान लो कितना आपका आई प्लस जे प्लस में के, और बी वेक्टर जो है ना आपका इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर लो, three i plus three j और प्लस में कितना है थ्री के। ये भी क्या है आपका बच्चों ऐसे वेक्टर है जिनकी डायरेक्शन सेम है लेकिन मैग्नीट्यूड क्या है दोनों का अलग अलग है, इक्वल नहीं है, ये डिफरेंट वेक्टर है। फोर्थ क्वेश्चन देखो बिल्कुल आसान है, एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है जिससे ये दो वेक्टर क्या हो जाए इक्वल हो जाए। तो ये तो हमने एग्जाम्पल किया था, आप दोनों वेक्टर को इक्वल रख दो according to question, x i plus y j ये इक्वल है टू आई प्लस में थ्री जे के। तो देखो x किसके इक्वल हो जाएगा आपका, कोरस्पॉन्डिंग कंपोनेंट है ना, x टू के इक्वल हो जाएगा और y किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, थ्री के। लेकिन यहाँ पे बच्चे जो मिस्टेक कर देते हैं ना, मैं समझा देता हूँ। मैं कहता हूँ लेट कर लो ये दो वेक्टर इक्वल है, माइनस के वाई जे और माइनस के टू आई और माइनस के फाइव के। अब बताना मेरे को एक्स और वाई की वैल्यू क्या होगी। अब बच्चे यहाँ पे ना प्लस माइनस का साइन को ध्यान नहीं देते। यहाँ आई का कोफिशिएंट कितना एक्स, यहाँ आई का कोफिशिएंट कितना माइनस टू, ध्यान रखो, ठीक है। यहाँ जे का कोफिशिएंट कितना है, वाई नहीं है बच्चों, साइन को भी ध्यान में रखो। और यहाँ जे का कोफिशिएंट फाइव नहीं है बल्कि कितना है माइनस फाइव, तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी फाइव। तो प्लस माइनस का सिंबल आपको जो है ना इग्नोर नहीं करना, उसको लेके चलना है साथ में। इस क्वेश्चन में देखो क्या बोलता है, find the scalar and the vector components of the vector जिसका इनिशियल पॉइंट ये हो, टर्मिनल पॉइंट ये हो। मतलब कि मैं ऐसे मान लेता हूँ ये पी पॉइंट है इनिशियल पॉइंट और क्यू पॉइंट है बच्चों क्या माइनस फाइव कोमा सेवन। स्केलर और वेक्टर कंपोनेंट तो बाद की बात है, पहले तो हम क्या निकालेंगे वेक्टर, पी क्यू वेक्टर निकालो, है ना। पी क्यू वेक्टर कैसे निकालते हैं बताओ, P Q vector minus five और इसमें से ये माइनस टू करेंगे और i plus seven minus one और ये क्या होगा बच्चों जे। तो ये कितना आ गया माइनस के सेवन आई और प्लस के सिक्स जे। ये तो आ गया आपका पी क्यू वेक्टर, लेकिन हमारे को इसके कंपोनेंट्स बताने हैं, एक तो स्केलर कंपोनेंट और एक क्या वेक्टर कंपोनेंट। स्केलर कंपोनेंट्स क्या बताने हैं पहले बच्चों, scalar components, P Q vector के स्केलर कंपोनेंट बच्चों। स्केलर का मतलब जो आई और जे के कोफिशिएंट होते हैं, यानी कि माइनस सेवन और कितने आगे सिक्स, स्केलर कंपोनेंट आगे। अब हमारे को क्या बताने हैं बच्चों इसके वेक्टर कंपोनेंट्स। वेक्टर कंपोनेंट्स का मतलब माइनस सेवन के आगे आई लगा दो, सिक्स के आगे क्या लगा दो बच्चों जे लगा दो, बस ये दोनों क्या हो जाएंगे आपके वेक्टर कंपोनेंट्स हो जाएंगे। ये तो क्वेश्चन आसान है, आपको सम निकालना है इन तीनों वेक्टर का। तीन वेक्टर आपको दे रखे हैं, ए वेक्टर, बी वेक्टर और सी वेक्टर, तीनों का क्या निकालना है बच्चों सम। तो वेक्टर को कैसे ऐड करते हैं, बस आई जे के कोफिशिएंट को ऐड कर दो। आई पेपर में कैसे करोगे मैं वो लिख के दिखा रहा हूँ आपको, है ना। प्लस बी वेक्टर लिख दो और प्लस क्या लिख दो सी वेक्टर लिख दो, आई माइनस के सिक्स जे और माइनस के सेवन के। पहले क्या करो बच्चों, आई आई वाले कंपोनेंट्स इकट्ठे कर लो, आई बाहर कर दो, यानी कि आई बाहर कर दो, यहाँ पे प्लस का साइन लगा दो, जे लिख दो ताकि कंफ्यूजन ना हो, है ना, के लिख दो। अब अंदर क्या लिखोगे बताओ मेरे को, आई का कोफिशिएंट यहाँ पे कितना वन, यहाँ पे कितना माइनस टू, साइन का जरूर ध्यान रखना है, यहाँ पे कितना वन प्लस का वन, के जे का देखो यहाँ कितना है माइनस टू, यहाँ कितना है प्लस का फोर और यहाँ कितना है माइनस के सिक्स। के का कोफिशिएंट यहाँ पे वन, यहाँ पे फाइव प्लस का और यहाँ पे माइनस का सेवन। बस अब आंसर लिख दो। ये तो कितना आ गया जीरो आ गया, जीरो आई, और ये कितना आ गया बच्चों आपका टू, टू में से सिक्स गया माइनस के फोर, ये कितना आ गया आपका माइनस के फोर जे, और ये कितना आ गया बच्चों माइनस के वन के। जीरो आई को तो छोड़ ही दो, माइनस के फोर जे और माइनस के के, ये आपका क्या आएगा आंसर आएगा। सिर्फ आपको ऐड ही तो करना है।
सेवेंथ क्वेश्चन देखो, find a unit vector in the direction of this vector. ऐसे क्वेश्चन तो हम एग्जाम्पल में कर ही चुके हैं। ए वेक्टर आपको दे रखा है क्वेश्चन में, i plus J plus two K, इसकी क्या निकाल लो, लेंथ निकाल लो, है ना, क्या निकाल लो बच्चों, लेंथ निकाल लो। तो आई का कोफिशिएंट कितना वन, जे का कोफिशिएंट कितना वन और के का कोफिशिएंट कितना टू। लेंथ कितनी आ गई बच्चों, रूट सिक्स। सो हमारे को निकालना है ए कैप, हमारे को ए कैप यानी कि यूनिट वेक्टर। ए कैप कैसे निकालता है, वेक्टर को उसकी लेंथ से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। वेक्टर कितना, i plus J plus two K, और इसको रूट सिक्स से क्या कर दो, डिवाइड। अलग अलग सेपरेट डिवाइड कर दिया करो, वन को रूट सिक्स से अलग डिवाइड करो, आई लिख दो, plus one by root six J plus two by root six K. यही आपका क्या है बच्चों, यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर का मतलब जो आपने ये वेक्टर निकाला है ना, इसकी लेंथ कितनी होगी, वन, यानी कि जो ये ए कैप आपने निकाला है इसकी लेंथ कितनी होगी, वन। आप निकाल के देख लो, आंसर वन ही आएगा हमेशा। इस क्वेश्चन में क्या कहता है, फाइंड ए यूनिट वेक्टर। आपको वेक्टर तो निकालना है यूनिट वेक्टर, लेकिन किसकी डायरेक्शन में, पी क्यू वेक्टर की डायरेक्शन में। अब की बार आपको पी क्यू वेक्टर ये देगा नहीं, आपसे क्या करेगा, पॉइंट दे देगा, और पहले क्या कहेगा, पहले तो पी क्यू वेक्टर निकालो। तो हमें जब पॉइंट ही दे दिए पी और क्यू, तो पी क्यू वेक्टर तो हम निकाल ही सकते हैं ना, वन टू थ्री, और ये कितना है बच्चों, फोर फाइव सिक्स। पहले तो आप पी क्यू वेक्टर निकालो। पी क्यू वेक्टर क्या करेंगे, पी क्यू वेक्टर के लिए बच्चों क्यू में से पी माइनस करते हैं ना, यानी कि four minus one I plus का साइन लगाओ बीच में, फाइव माइनस टू जे और प्लस का साइन लगाओ सिक्स माइनस थ्री के। कितना आ गया देखो, three I plus three J plus three K, ये क्या आ गया, पी क्यू वेक्टर आ गया। हमें इस वेक्टर की डायरेक्शन में क्या निकालना है, यूनिट वेक्टर। तो हम क्या करेंगे, इसकी लेंथ निकालेंगे, यूनिट वेक्टर निकालना है तो निकाल ही लेंगे, थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, तो ये नाइन नाइन थ्री जा कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन, यानी कि नाइन इंटू थ्री हो गया। नाइन का स्क्वायर रूट बाहर निकाल दो कितना, थ्री, थ्री रूट थ्री आ गया है ना। इसकी लेंथ कितनी आ गई बच्चों, थ्री रूट थ्री। सो हमें निकालना क्या है हमारे को, पी क्यू वेक्टर जो है ना, पी क्यू वेक्टर का यूनिट वेक्टर। तो पी क्यू के ऊपर क्या लगा दो बच्चों, पी क्यू के ऊपर आप क्या लगा दो, कैप लगा दो। तो पी क्यू वेक्टर को अगर हम इसी वेक्टर की लेंथ से डिवाइड कर देंगे तो वो क्या आ जाएगा, पी क्यू कैप आ जाएगा, ठीक है। पी क्यू वेक्टर क्या था देखो ऊपर, three I plus three J plus three K, इसको थ्री रूट थ्री से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, यानी हर एक एलिमेंट को थ्री को थ्री रूट थ्री से डिवाइड करो, आई लगा दो, फिर सेम ही आएगा सारे, क्योंकि कंपोनेंट ऊपर क्या है, सेम है बच्चों। Three divide by three root three K, अब थ्री से थ्री कट जाएगा, थ्री से थ्री कट जाएगा तो one by root three, one by root three I plus one by root three J plus one by root three K. बिल्कुल आसान क्वेश्चन है।
ऐसे क्वेश्चन ही दो नंबर में पेपर में पूछे जाते हैं आपसे। नाइन्थ क्वेश्चन देखो, इसमें क्या बोलता है, आपको दो वेक्टर दे रखे हैं, ए वेक्टर और B vector. Find a unit vector in the direction of A plus B vector, यानी कि आपको ए वेक्टर की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर नहीं चाहिए, आपको ए प्लस बी वेक्टर जो निकल के आएगा ना उसकी डायरेक्शन में चाहिए। हमने एग्जाम्पल किया था बिल्कुल ऐसा ही। पहले हम क्या निकालेंगे, ए वेक्टर प्लस में बी वेक्टर। पहले तो ये निकालो कितना है आपका, टू आई माइनस के जे प्लस के टू के, और प्लस का जब साइन हो तो ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है, है ना, या लगा दो माइनस आई प्लस जे और माइनस के के। अब जब ब्रैकेट खोलोगे तो टू आई में से आई गया I, minus J plus J zero J हो जाएगा, और प्लस के टू के माइनस के के प्लस के क्या आगे के। इसको क्या मान लो बच्चों, इसको सी वेक्टर मान लो, है ना, सी वेक्टर मान लो। वेयर यानी कि हमने क्वेश्चन की लैंग्वेज को इजी बनाने के लिए इसको मैंने नया नाम दे दिया सी वेक्टर। अब हमारे को क्या निकालना है पता है, रिक्वायर्ड वेक्टर। रिक्वायर्ड वेक्टर क्या है अपना, हमें एक यूनिट वेक्टर निकालना है। A unit vector, required vector क्या है, a unit vector in the direction of, in the direction of C vector. C vector की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर क्या होता है, सी वेक्टर को उसकी लेंथ से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड कर दो। यही तो होता है सी वेक्टर की डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर। तो सी वेक्टर की लेंथ कितनी होगी बताओ, ये वन का स्क्वायर करोगे, फिर जीरो का स्क्वायर करोगे और फिर वन का स्क्वायर करोगे, यानी कि रूट टू आ गई, है ना। सी कैप निकालना है आपको, सी वेक्टर को इसकी लेंथ से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड कर दो। सी वेक्टर क्या था देखो, I plus zero J, zero J मत लिखो, प्लस में के ही लिख दो सीधा, है ना। नीचे कितना आपका रूट टू, तो वन बाई रूट टू और plus one by root two, यहाँ क्या लगा दो आई, यहाँ क्या लगा दो के। ये आपका आंसर आ जाएगा नाइन्थ क्वेश्चन का। टेंथ क्वेश्चन देखो, इसमें आपको एक वेक्टर निकालना है। देखो फाइंड ए वेक्टर, अब की बार यूनिट वेक्टर नहीं है, इसकी डायरेक्शन में जिसका मैग्नीट्यूड कितना हो एट। बिल्कुल एज इट इज हमने एग्जांपल किया था, वहां पे मैग्नीट्यूड सेवन था, यहाँ पे कितना है एट है। पहले तो आप इसको ए वेक्टर मान लो, let A vector equal to five I minus J plus two K. अब इस वेक्टर की डायरेक्शन में पहले तो क्या निकाल लो बच्चों, एक यूनिट वेक्टर निकाल लो। पहले तो क्या निकाल लो, एक यूनिट वेक्टर निकाल लो। ये आ गया यूनिट वेक्टर, मान लो यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर कितना आएगा बच्चों, ए वेक्टर को इसकी लेंथ से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो यानी कि वन बाई रूट थर्टी बार कर दो, सीधी सी बात यही है ना, अंदर सेम लिख दो। ये तो यूनिट वेक्टर आया है, लेकिन अपने को यूनिट नहीं चाहिए, अपने को ऐसा वेक्टर चाहिए जिसकी लेंथ कितनी हो बच्चों, एट यूनिट हो। सो रिक्वायर्ड वेक्टर, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, रिक्वायर्ड वेक्टर की, यानी कि eight times of A cap. इस यूनिट वेक्टर को अगर मैं एट से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो इसकी लेंथ कितनी बन जाएगी, एट बन जाएगी। Eight by root thirty into five I minus J plus के टू के। ये आपके इस क्वेश्चन का आंसर है। चाहो तो इतना छोड़ दो या आगे सोल्व कर दो। एट फाइव जा कितना होता है बच्चों, forty, forty divide by root thirty minus eight by root thirty J और plus sixteen by root thirty K. इस क्वेश्चन का आपका आंसर आ जाएगा।
देखो इलेवेंथ क्वेश्चन में शो करना है कि ये दो वेक्टर क्या है बच्चों, कोलिनियर है। कोलिनियर वेक्टर के लिए मैंने आपको बताया था कि पेपर के अंदर वेक्टर कोलिनियर प्रूव करने हो तो बस आप ये प्रूव कर दो कि एक वेक्टर दूसरे का क्या है बच्चों, स्केलर मल्टीपल है। मैं लिख रहा हूँ बॉक्स बना के, if one vector, if one vector is a scalar multiple, scalar का मतलब होता है बच्चों एक कांस्टेंट क्वांटिटी, यानी कि एक वेक्टर दूसरे का दो गुना हो, तीन गुना हो, हाफ हो, वन थर्ड हो, माइनस हाफ हो, कुछ भी हो, scalar multiple of the other, then these two vectors are collinear, these two vectors are collinear. ये होता है, है ना, मतलब सीधा सीधा। अब आप क्या करो, यहाँ पे इसको नाम देना पड़ेगा पहले तो, क्योंकि अपने को नाम तो देने रखे, तो इसको ए वेक्टर मान लो, two i minus three j plus four k, है ना। ये क्या है आपका बी वेक्टर है, माइनस के फोर आई प्लस के सिक्स जे और माइनस के एट के। ये देखो बी वेक्टर आपको ये दिखाई देगा कि बी वेक्टर बच्चों क्या है, इसका ही एक स्केलर कंपो स्केलर मल्टीपल है। अगर मैं इसमें से टू कॉमन ले लूँ, बी वेक्टर में टू कॉमन ले सकता हूँ, क्या बच गया देखो, माइनस के टू आई प्लस के थ्री जे माइनस के फोर के। अब कोई बच्चा समझेगा सर जो अंदर वाला वेक्टर है वो ए बना नहीं है अभी भी, क्योंकि इसमें से माइनस का फर्क है, है ना। देखो माइनस और कॉमन ले लो, अंदर से माइनस कॉमन लोगे तो ये माइनस का प्लस बन जाएगा, ये प्लस का माइनस बन जाएगा और ये माइनस का प्लस बन जाएगा। अब देखना इस माइनस टू को अगर आप भूल जाओ तो क्या ये चीज़ और ये चीज़ सेम नहीं है? बिल्कुल सेम है। मतलब जो बी वेक्टर है बच्चों वो माइनस टू टाइम्स बन गया किसका, ए वेक्टर का। तो मैंने यही तो कहा था कि अगर एक वेक्टर दूसरे वेक्टर का स्केलर मल्टीपल हो जाए, मतलब कि ए वेक्टर को अगर किसी कांस्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई करके हम बी वेक्टर बना सकते हैं तो वे दो वेक्टर क्या होते हैं, कोलिनियर होते हैं। That implies A vector and B vector are collinear vectors. बिल्कुल आसान काम होता है, ठीक है। ये क्या हो गया, कोलिनियर वेक्टर का मेथड हो गया। आपको पेपर के अंदर ऐसे प्रूव करने हैं दो वेक्टर को जब भी कोलिनियर प्रूव करने हो, लेकिन जब अपना वेक्टर का चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा ना तो इसका एक और मेथड आपको पता लगेगा। दो वेक्टर कोलिनियर या पैरेलल कब होते हैं बच्चों, जब उनकी cross product, मेथड टू, जिन बच्चों ने पहले वेक्टर पढ़ रखा है उनके लिए मैं बता देता हूँ। अगर दो वेक्टर की cross product क्या हो जाए बच्चों, जीरो हो जाए, then these vectors are called, these vectors are called collinear vectors, है ना। तब भी ये वेक्टर क्या होते हैं, कोलिनियर होते हैं या पैरेलल होते हैं, एक ही बात है। कोलिनियर वेक्टर या पैरेलल वेक्टर का वेक्टर की दुनिया में मतलब एक ही है। और आप मेरे को ये बताओ, A vector cross B vector कैसे सिखा रखा है मैंने, जिन बच्चों ने वेक्टर पढ़ रखा है ये उनके लिए बता रहा हूँ मैं, ठीक है। अदरवाइज अभी जिनकी स्टार्टिंग है वेक्टर की वो ये मेथड टू मत देखना। ए क्रॉस बी कैसे निकालते हो, ऊपर आई जे के लिखते हो, फिर ए के कोफिशिएंट कितने बच्चों, two minus three four, two minus three four, और इसके कोफिशिएंट कितने हैं, माइनस फोर सिक्स और माइनस एट। ये निकालना, ये डिटर्मिनेंट निकालो, सोल्व करो, ये कितना आ गया एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और माइनस के ट्वेंटी फोर माइनस जे, और ये कितना आएगा आपका बच्चों माइनस के सिक्सटीन और प्लस के सिक्सटीन और प्लस के के, ये कितना आएगा आपका ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व, है ना, जीरो आगे देखो सारे component, zero i plus zero j plus zero k, ये तो क्या आ गया जीरो वेक्टर आ गया। तो ये जीरो आ जाए डिटर्मिनेंट अगर आपका, इनको हम क्या बोलते हैं कोलिनियर वेक्टर बोलते हैं। तो पेपर के अंदर चाहिए मेथड टू अप्लाई कर देना, चाहे मेथड वन, मेथड वन भी आसान है, मेथड टू भी, आपको सब कुछ पता होना चाहिए। और ये कब पता लगेगा जब आप Introduction Lecture देखोगे। मैंने वहाँ पे हर चीज़ को बिल्कुल डिटेल में बताया है कि एग्जाम के अंदर क्या क्या तो पूछा जा सकता है और उसके कैसे कैसे हमारे को ईजिली आंसर देने हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखो बच्चों, ये तो बिल्कुल आसान है, आपको डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं इस वेक्टर के। पहले तो आप क्या करोगे, वेक्टर को नाम दोगे, इसको नाम दे दो A vector, i plus two j plus three k. अब क्या निकालने हैं आपको डायरेक्शन कोसाइन। डायरेक्शन कोसाइन कैसे निकालते हैं, या तो इस वेक्टर को पहले यूनिट वेक्टर बना लो, पहले क्या बना लो, इसको यूनिट वेक्टर बना लो, और फिर उस यूनिट वेक्टर में जो आई जे के के कोफिशिएंट होंगे वही क्या होते हैं डायरेक्शन कोसाइन, या फिर डायरेक्शन रेशियो निकाल के इसकी लेंथ से डिवाइड कर दो। बात तो एक ही है ना, मतलब तो एक ही है। पहले इसकी लेंथ निकालो, वन टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, यानी कि रूट फोर्टीन। ए कैप निकाल लो, है ना, ए वेक्टर को इसकी लेंथ से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो i plus two j plus three k upon root fourteen, यानी कि one by root fourteen i plus two by root fourteen j और plus three by root fourteen k, ये आ गया। अब हमारे को क्या निकालना है बच्चों, इस वेक्टर के डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं। मैंने आपको बताया हुआ है अगर कोई वेक्टर यूनिट वेक्टर है तो उसके डायरेक्शन कोसाइन जो आई जे के कम के के कंपोनेंट होते हैं, कोफिशिएंट होते हैं, वही होते हैं, है ना। चाहे आप इसको प्रूव करके देख लो, इन तीनों का क्या कर लो आप स्क्वायर कर लो, इन तीनों का क्या कर लो बच्चों आप स्क्वायर कर लो, और उसका सम कितना आएगा आपका वन आएगा, यानी कि वन बाई रूट फोर्टीन का square plus two by root fourteen का square plus three by root fourteen का स्क्वायर क्या आएगा वन। तो डायरेक्शन कोसाइन निकालने का तो बहुत ही आसान तरीका होता है। इस क्वेश्चन में भी आपको डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं, लेकिन पिछले क्वेश्चन में तो आपको वेक्टर सीधा दे दिया था, अब की बार वेक्टर डायरेक्ट वो देगा नहीं, कहेगा एक वेक्टर है जो ए से बी तक जाता है, directed from A to B, तो हम पहले ए बी वेक्टर निकाल लेंगे। फर्क थोड़ा ही है पिछले क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में, वहां पे आपको वेक्टर दे दिया था, यहाँ पे आपको दो पॉइंट दे दिए और बता दिया कि ए बी वेक्टर आपको निकालना है, इस वेक्टर के डायरेक्शन कोसाइन निकालने हैं, तो ए बी वेक्टर तो निकाले पहले, क्या होता है बताओ, माइनस वन, पहले ये लिखते हैं, है ना, माइनस वन आई प्लस ये क्या होगा minus two minus two j plus one, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, के। क्या हो गया बताओ, ये माइनस टू आई माइनस के फोर जे और प्लस के फोर के, ये क्या आ गया बच्चों, ए बी वेक्टर आ गया। अब हम ए बी वेक्टर की क्या निकालेंगे, लेंथ। बस अब ये पिछला क्वेश्चन ही बन गया, पहले इसका क्या बना लो, यूनिट वेक्टर बना लो, और फिर उसके जो आई जे के के कोफिशिएंट होंगे वही हमारे क्या होंगे, डायरेक्शन कोसाइन होंगे। लेंथ निकाल लो इसकी, टू का स्क्वायर फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये आ गया रूट थर्टी सिक्स, और रूट थर्टी सिक्स को बोलते हैं कितना, सिक्स। तो ए बी वेक्टर का कैप निकाल लो, है ना, यानी ए बी वेक्टर को इसी की लेंथ से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड कर दो। डिवाइड करेंगे minus two i minus four j plus four k, इसको सिक्स से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड, सेपरेट डिवाइड कर दो, minus two by six i minus four by six j और प्लस फोर बाई सिक्स के। थोड़ा और सुंदर दिखने के लिए इसको टू से डिवाइड भी कर दो, minus one by three i minus two by three j और प्लस टू बाई थ्री के। ये बच्चों वेक्टर आ गया ए बी कैप, है ना। तो इसके डायरेक्शन कोसाइन क्या आगे बताओ, मैंने कहा था डायरेक्शन कोसाइन निकालने हो तो सीधे इसके आई जे के के कंपोनेंट कोफिशिएंट लिख दो, minus one by three, minus two by three और टू बाई थ्री। ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कहता है, show that this vector is equally inclined to the axis O X, O Y, O Z. O X को क्या बोलते हैं, X axis, Y axis, Z axis. यानी कि ये डायग्राम मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। ये है मान लो एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस। एक वेक्टर है, कहता है ये वाला वेक्टर, इस वेक्टर को मैं ऐसे बना देता हूँ, मान लो ये वेक्टर है आपका जिसके कोऑर्डिनेट क्या है इस पॉइंट के, वन, वन और वन। ये आर वेक्टर है मान लो आपका, आर वेक्टर क्या है आपका, i plus J plus k. कहता है ये जो वेक्टर है ना ये इक्वली इंक्लाइंड है। इक्वली इंक्लाइंड का मतलब होता है बच्चों ये ओ एक्स के साथ, मतलब एक्स एक्सिस के साथ और वाई एक्सिस के साथ और जेड एक्सिस के साथ इक्वल एंगल बनाता है। वाई एक्सिस के साथ मान लो ये वाला एंगल बना रहा है ये, है ना, और मान लो जेड एक्सिस के साथ ये ये वाला एंगल बना रहा है। ये तीनों एंगल क्या है, सेम। एंगल सेम का मतलब क्या होता है, इसके जो डायरेक्शन कोसाइन है, हम डायरेक्शन कोसाइन निकालेंगे तीनों एल एम एन, वो क्या होंगे बच्चों, सेम होंगे। तो बस इसने पूछने का तरीका चेंज कर दिया। इसको हम ए वेक्टर मान लेंगे, आई प्लस जे प्लस के, इसकी लेंथ से इसको क्या कर दो, डिवाइड कर दो, यानी कि one plus one plus one root three. A cap निकाल लो बच्चों। किसी भी वेक्टर के अगर आपको डायरेक्शन कोसाइन निकालने हो, यानी कि इसको रूट थ्री से डिवाइड करो, one by root three i, one by root three j और plus one by root three k. ये क्या आ गए बच्चों, इसके डायरेक्शन कोसाइन आ गए ना, डायरेक्शन कोसाइन आ गए, है ना, डायरेक्शन कोसाइंस।
कितने आगे, one by root three, one by root three और वन बाई रूट थ्री। अब डायरेक्शन कोसाइंस को हम क्या बोलते हैं आपको ये पता है, cos alpha cos beta cos gamma बोलते हैं ना, कोस अल्फा कोस बीटा और कोस गामा बोलते हैं। दैट इंप्लाइज कोस अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, one by root three, cos beta की भी वैल्यू कितनी आ गई, वन बाई रूट थ्री, और कोस गामा की भी वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, वन बाई रूट थ्री। इसका मतलब तो अल्फा बीटा और गामा तीनों एंगल क्या होंगे, इक्वल, और तीनों एंगल अगर इक्वल होते हैं तो ही तो हम बोलते हैं कि ये वाला वेक्टर तीनों एक्स एक्सिस, तीनों एक्सिस के साथ कैसे एंगल बनाता है, हमारे इक्वल एंगल बनाता है, ये इक्वली इंक्लाइंड है। यही बात प्रूव करनी थी। तो यानी कि पिछले दो क्वेश्चन में देखो आपसे डायरेक्शन कोसाइन पूछे थे, इस क्वेश्चन में डायरेक्शन कोसाइन की एप्लीकेशन पूछ ली कि पहले आपको डायरेक्शन कोसाइन लिखने हैं, फिर दो लाइनें और एक्स्ट्रा लिखनी है कि अगर तीनों डायरेक्शन कोसाइन इक्वल हो तब वो वेक्टर जो है एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के साथ इक्वल एंगल बनाता है। इतनी सी कहानी है बस। अब ये देखो सेक्शन फॉर्मूले का क्वेश्चन आ गया, बिल्कुल आसान। आपको पोजीशन वेक्टर निकालना है पॉइंट आर का, और पॉइंट पी और क्यू के पोजीशन वेक्टर आपको दे रखे हैं। एक इंटरनल डिवीजन है, एक एक्सटर्नल, बिल्कुल सेम, ये तो एग्जाम्पल की तरह है, वहां पे भी टू रेशो वन था, यहाँ पे भी टू रेशो वन है। तो आप पहले मैं एक सोल्व करके दिखा देता हूँ आपको, इंटरनल डिवीजन एक्सटर्नल आप खुद कर लेना। एक्सटर्नल में तो बस आपको क्या करना है, एक रेशियो को माइनस करना है, एक टर्म को टू की जगह माइनस टू कर देना, ठीक है। ये पॉइंट है ओ, ये है पी, ये है क्यू, और यहाँ पे पॉइंट है बच्चों कोई क्या, आर। तो आपको पोजीशन वेक्टर दे रखे हैं ओ से लेके पी, ओ से लेके क्यू और ओ से लेके आर के पोजीशन वेक्टर आपको निकालने हैं। ओ से लेके आर का पोजीशन वेक्टर आपको निकालना है, और ये रेशियो कितना है बच्चों आपका, टू रेशियो वन। पी के, पी का जो पोजीशन वेक्टर है वो कितना है बताओ, पी का position vector I plus two J minus K K, Q का पोजीशन वेक्टर कितना है, minus I plus J plus K, है ना। आपको निकालना है पोजीशन वेक्टर किसका, आर का। तो बच्चों मैंने क्या तरीका आपको बताया था पोजीशन वेक्टर का, इस टू की मल्टीप्लाई इससे करो, इस वन की मल्टीप्लाई इससे करो, है ना। टू की मल्टीप्लाई करो minus I plus J plus K, और वन की मल्टीप्लाई करो किससे, I plus two J minus K, और नीचे क्या करेंगे, दोनों रेशियो की टर्म जो है two ratio two ratio one, इन दोनों टर्म का एडिशन। ऊपर देखो मैं अब सीधा सोल्व कर रहा हूँ, minus two I plus I, minus के आई बचेगा, प्लस के टू जे प्लस के टू जे प्लस के फोर जे बचेगा, माइनस के के और प्लस के टू के प्लस के के बन जाएगा, और नीचे क्या आ गया बच्चों आपका थ्री आ गया। इसको सेपरेट डिवाइड कर देना, minus one by three I plus four by three J plus one by three K, और यही आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, खत्म। एक्सटर्नल डिवीजन आप खुद कर ही लोगे। ये सिक्सटीन क्वेश्चन देखो, find a position vector of the mid point. अब आपको मिड पॉइंट का पोजीशन वेक्टर निकालना है, तो देखो आपको दो पॉइंट दे रखे हैं, ये क्या है बच्चों, P है टू कोमा थ्री कोमा फोर, और ये क्या है, Q है। मिड पॉइंट में रेशियो क्या होता है, सिर्फ वन रेशियो वन होता है। मान लो R क्या है बच्चों, इसका मिड पॉइंट है। डायग्राम आपको एग्जाम में बनाना है, ठीक है। R क्या है, इसका मिड पॉइंट है, और यहाँ पे क्या ले लो, ओरिजिन ले लो। आपको ओरिजिन से ज्वाइन करके दिखानी होती है ना, क्योंकि पोजीशन वेक्टर का मतलब ही ये होता है ये हो गया। अब आप क्या करोगे, O से लेके B, O से लेके R, O से लेके Q। अब इसका पोजीशन वेक्टर कितना होगा बताओ, पोजीशन वेक्टर ऑफ P, बस इसके आगे आई जे के लगा दो, two i plus three j plus four k. Position vector of Q कितना होगा, position vector of Q four i plus j minus के टू के लिख दिया। अपने को निकालना है क्या, पोजीशन वेक्टर ऑफ आर, और आर क्या है इसका मिड पॉइंट। तो पोजीशन वेक्टर ऑफ आर, या तो आप क्या क्या करो, सेक्शन फॉर्मूला लगा दो, इस वन की मल्टीप्लाई इससे करो, इस वन की मल्टीप्लाई इससे करो, फिर नीचे वन प्लस वन है ना, या फिर इन दोनों को इन दोनों को ऐड करके टू से क्या कर दो बच्चों, डिवाइड कर दो। बात तो एक ही आएगी ना, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करोगे तो कोई फर्क थोड़े पड़ेगा। Four i plus j minus two k plus two i plus three j plus four k, और नीचे क्या होता है वन प्लस वन। तो देखो फोर प्लस टू कितना हो गया six i, j plus three j कितना हो गया फोर जे, और माइनस टू के प्लस फोर के प्लस के टू के, और नीचे क्या है टू। टू से डिवाइड करोगे तो बच्चों सिक्स को टू से डिवाइड करोगे, फोर को टू से डिवाइड करोगे टू जे, और प्लस में क्या आ जाएगा के। यही हमारा क्या आ गया आंसर आ गया, बस खत्म क्वेश्चन। सेवनटीन क्वेश्चन देखो इसमें क्या बोलता है, शो करना है कि जो ये ए बी सी तीन पॉइंट है जिसके पोजीशन वेक्टर अपने को दे रखे हैं वो राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टिसेस है। तो बिल्कुल सेम अपने को एग्जांपल मैंने करवाया था आपको, एज इट इज वही क्वेश्चन है। इसमें क्या निकालेंगे हम, पहले क्वेश्चन में दे रखा है अपने को क्या, position vector of point A, उसको नाम दिया गया है क्या ए वेक्टर, और कितना है ये थ्री आई माइनस के फोर जे माइनस के फोर के है। फिर लिखोगे आप position vector of point B, जिसको नाम दिया गया है बी वेक्टर, तो क्या है बच्चों ये टू आई माइनस के जे प्लस के के, क्योंकि जब एग्जाम में क्वेश्चन आप करोगे तो ये स्टेटमेंट आपको उतारनी पड़ेगी अपनी आंसर आंसर शीट में। सी वेक्टर क्या है आई माइनस के थ्री जे और माइनस के फाइव के। मैंने क्या कह रखा है, जब भी राइट ट्रायंगल के वर्टिसेस प्रूव करने हो तो आप तीन वेक्टर निकाल लो, तीनों साइड के वेक्टर निकाल लो, यानी है ना तीनों साइड के जो अलोंग वेक्टर काम करेंगे, ए बी वेक्टर निकाल लो, आप बी सी वेक्टर निकाल लो और आप सी ए वेक्टर निकाल लो, है ना, आप सी ए वेक्टर निकाल लो। अच्छा ए बी वेक्टर क्या होता है, देखो position vector of B minus position vector of A, यानी कि बी माइनस ए होगा। ये क्या होगा बच्चों, सी माइनस बी होगा, और ये क्या होगा ए माइनस सी होगा। तीनों की वैल्यू आपके सामने है ए बी और सी की, है ना। आप क्या कर दो, बस माइनस करके वेक्टर लिख दो। देखो बी माइनस ए मतलब इसमें से ये क्या करोगे माइनस टू में से थ्री गया माइनस आई, ध्यान से बिल्कुल कोई भी गलती होनी नहीं चाहिए। <clears throat> इसमें से ये माइनस करोगे तो प्लस आएगा, अगर आपको सीधा नहीं आता तो आप ब्रैकेट लगा के सोल्व कर लिया करो, ठीक है ना, प्लस के फाइव के, एक भी मिस्टेक होगी तो क्वेश्चन गलत होएगा। सी माइनस बी यानी कि इसमें से ये माइनस करो, टू वन में से टू गया माइनस के आई, और ये क्या आएगा आपका माइनस का टू जे, और माइनस माइनस ये आपका माइनस के सिक्स। अब ए माइनस सी, ऊपर वाले में से नीचे वाला माइनस करना है, थ्री में से वन गया two i, minus four plus three minus का जे, और minus four plus five plus का क्या आएगा के। ये तीनों वेक्टर आ गए। अब आप क्या करोगे बच्चों, तीनों की लेंथ निकालोगे। ए बी वेक्टर की क्या निकालोगे आप, लेंथ निकालोगे, है ना। लेंथ निकालो, कितना आ गया देखो, वन प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन, फाइव का square twenty five, root thirty five आ गया। फिर बी सी वेक्टर की लेंथ निकालोगे, ये रहा बी सी वेक्टर, इसकी लेंथ कैसे निकालते हैं देखो, वन माइनस वन का स्क्वायर वन, माइनस टू का स्क्वायर फोर और सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ये रूट फोर्टी वन आ गया। और सी ए वेक्टर का इसकी लेंथ निकालोगे बच्चों तो four plus one plus one यानी कि सिक्स। और मैंने क्या कहा था, लेंथ निकाल के इनका क्या निकालना है आपको, लेंथ का स्क्वायर भी निकालना है। इसकी लेंथ का स्क्वायर निकालोगे यानी कि स्क्वायर रूट हटा दो बस। और ये क्या है आपका बच्चों, बी सी वेक्टर, इसकी लेंथ का स्क्वायर करोगे फोर्टी वन, और यहाँ पे आपका सी ए वेक्टर, इसकी लेंथ और इसका स्क्वायर करोगे सिक्स। यहाँ पे क्लियरली मेरे को दिख रहा है ये जो फोर्टी वन है ये इन दोनों के सम के इक्वल है। क्या लिखोगे हेयर फोर्टी वन, फोर्टी वन क्या है आपका बी सी वेक्टर की लेंथ का स्क्वायर, बी सी वेक्टर की लेंथ का स्क्वायर इक्वल है A B vector length square plus length of C A vector square, ये है। So triangle A B C is a right triangle, ये आपको प्रूव करना था, है ना, बिल्कुल सेम एग्जाम्पल की तरह है। एंड आपसे ये और पूछ ले कि राइट एंगल वर्टेक्स कौन सा है। बच्चों देखो बी सी सबसे बड़ी है इसमें, है ना, बी सी अगर सबसे बड़ी है तो हाइपोटेन्यूज क्या होगा आपका, बी सी होगा। तो ये क्या होगा फिर आपका एंगल ए, एंगल ए क्या होगा आपका नाइन्टी। ना भी पूछे तब भी लिखो ताकि हर तरह से एग्जामिनर को लगे कि इस बच्चे को फुल नॉलेज है। ये हो गया आपका सेवनटीन्थ क्वेश्चन। एटीन्थ क्वेश्चन देखो बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट। इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ जो triangle law of vector addition मैंने आपको बताया ना, आपको वो पता होना चाहिए। इसके अलावा इसमें कोई कॉन्सेप्ट यूज नहीं होगा। ये डायग्राम आपको बना रखा है, इनमें से कहता है कौन सी जो है ना स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, नॉट ट्रू यानी कि फॉल्स है। फॉल्स बताना आपको कौन सी स्टेटमेंट बच्चों क्या है, फॉल्स है। तो देखो triangle law of vector addition क्या होता है, आपने पॉइंट ए से चलना स्टार्ट किया और ए से बी की तरफ गए, ए बी वेक्टर, फिर बी से सी की तरफ गए, बी से सी की तरफ गए, है ना। इन दोनों को ऐड करो, अल्टीमेटली जो आपकी डिस्प्लेसमेंट हुई वो तो ए से लेके सी तक गए हो ना आप, यानी कि ये किसके इक्वल होगा आपका, ए से लेके सी। यही तो होता है triangle law of vector addition. अब ये जो स्टेटमेंट है ना बच्चों, ये जो स्टेटमेंट है ये किससे मैच करती है, बस आप ये देख लो। लेकिन इसमें राइट साइड में क्या है आपकी, देखो जीरो है, तो मैं ऐसा करता हूँ A B vector plus B C vector और इसको इधर ले आता हूँ, ये माइनस हो जाएगा, उधर क्या बच गया जीरो वेक्टर, जीरो नहीं लिखते, क्या लिखते हैं जीरो वेक्टर। अच्छा अब आप मेरे को ये बता दो, क्या हम इसको A B vector plus B C vector minus, देखो कहीं कहीं आपको ए सी की जगह सी ए भी मिलेगा, है ना, सी ए भी मिलेगा, तो ए सी को अगर मैं सी ए लिखना चाहूँ तो फिर ये क्या लगाना पड़ेगा, साइन को चेंज करना पड़ेगा। मतलब कि मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑप्शन आपको क्या क्या मिल सकते हैं। देखो ऑप्शन में ए बी है चारों में, तो ए बी को तो चेंज करने की जरूरत नहीं है। एक बी सी भी है और एक जगह सी बी भी है। बच्चों एक जगह सी बी भी है तो मैं क्या करता हूँ, इस बी सी को सी बी लिख देता हूँ और साइन बीच का चेंज कर देता हूँ, है ना, इसको ऐसे कैसे रखता हूँ। तो मतलब कि ये मेरे पास देखो इन ये सारी कंडीशन ट्रू है, ये वाली भी ट्रू है, ये वाली भी ट्रू है और ये वाली भी ट्रू है। अब आप देख लो, पहली कंडीशन देखो A B plus B C, ध्यान से देखना है, A B plus B C plus C A और ये रहा प्लस सी ए, मतलब कि ये तो क्या है, ट्रू है। ये देखो A B plus B C minus A C, अच्छा देखो सी ए प्लस है या ए सी माइनस है, एक ही बात है, ये भी क्या है, ट्रू है। ये देखो A B plus B C, ये दोनों ऑप्शन क्या है आपके, प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये दोनों ऑप्शन क्या है, सेम ऑप्शन है। बच्चों ये ऑप्शन तो आपको क्या दिखाई दे रहे हैं, सेम ही दिखाई दे रहे हैं, बी और सी ऑप्शन में कोई फर्क थोड़े है। अब ये देखो लास्ट वाला ए बी और माइनस सी बी, देखना A B minus C B plus C A plus C A, ये भी क्या है बच्चों, ट्रू है। तो इस क्वेश्चन के अंदर सारे ऑप्शन ट्रू है, आपका प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये जो सी ऑप्शन है ये कुछ और होना चाहिए, ठीक है, कुछ और होना चाहिए। नई बुक जिसके पास है NCERT की वो मैच कर लेना, यहाँ पे कुछ और होना चाहिए, तो वो ऑप्शन क्या होगा, फॉल्स। लेकिन अगर पेपर में ये तीन ऑप्शन दिए मिलेंगे तो ये तो क्या है आपके तीनों के तीनों ट्रू है। आप मेरी बात ध्यान से समझो, क्योंकि ये बी और सी ऑप्शन क्या है, दोनों सेम है, और बाकी मैंने आपको प्रूव करके दिखा दिया। देखो सारे के सारे क्या आ रहे हैं, ट्रू आ रहे हैं, तो इस हिसाब से ये चारों के चारों ऑप्शन ट्रू है, कोई भी ऑप्शन फॉल्स नहीं है। तो ये बच्चों आपकी 10.2 एक्सरसाइज के मैंने सारे के सारे आपको देखो क्वेश्चन करवा दिए और सारे के सारे हमने क्या है एग्जाम्पल कर दिए। शायद इसका एक एग्जाम्पल और हो सकता है, हाँ ये रहा, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसमें एक जो है ना आप करेक्शन कर लो, करेक्शन ये है कि कई बुक्स के अंदर ये आपको नोट वर्ड काट दो, यहाँ से बच्चों नोट वर्ड काट दो, ठीक है। ये अब ये क्वेश्चन सही बन गया। पेपर के अंदर अगर ये क्वेश्चन आएगा ऐसा आएगा, ठीक है, आपका नोट वर्ड को हटा दो। अब इस क्वेश्चन में देखो कहता है ए वेक्टर और बी वेक्टर कोलिनियर वेक्टर है, क्या है, कोलिनियर है, तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट बच्चों इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट का मतलब फॉल्स, यानी कि गलत स्टेटमेंट कौन सी है। आपको बस कोलिनियर वेक्टर की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। आप मेरे को ये बताओ, मैं पहले आपको एग्जांपल देके समझाता हूँ, फिर इसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। कोलिनियर VECTORS क्या होते हैं। अगर मान लो दो वेक्टर कोलिनियर है, if A vector and B vector are collinear, अगर ये दो वेक्टर कोलिनियर है तो दोनों को एक दूसरे के स्केलर मल्टीपल के रूप में लिखा जा सकता है। दैट इंप्लाइज ए वेक्टर को लिख सकते हैं lambda times of B vector. A vector को lambda times of B vector लिख दो या बी वेक्टर को lambda times of A vector लिख दो, उससे कोई फर्क थोड़े पड़ता है। लैम्डा की जगह कोई कांस्टेंट म्यू यूज कर लो, है ना, मतलब कि एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के स्केलर मल्टीपल के रूप में लिख सकते हैं। भाई जैसे मैं ये कहता हूँ ए वेक्टर बी का डबल है, तो फिर मैं ये लिख दूँ कि बी वेक्टर ए का हाफ है, तो बात तो एक ही है ना, चाहे ये हो चाहे ये हो, दोनों ही केस में ये वेक्टर क्या होते हैं आपके कोलिनियर होते हैं, है ना। अब मैं आपको एग्जांपल देके समझा देता हूँ। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि ए वेक्टर जो है वो है मान लो two I plus three J और प्लस में सिक्स के, और बी वेक्टर है बच्चों इसको मैं ना थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, थ्री से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स थ्री जा एटीन, ये है। ये दो वेक्टर क्या है पता है, यहाँ पे पैरेलल है, पैरेलल कह लो या क्या कह लो, कोलिनियर कह लो। अब अगर ये दो वेक्टर कोलिनियर है तो इसके जो डायरेक्शन रेशियो है या कंपोनेंट है, देखो टू और सिक्स का रेशियो, थ्री और नाइन का रेशियो, सिक्स और एटीन का रेशियो, ये क्या आएगा इक्वल वन थ्री है, one by three, one by three, one by three, यानी कि इनके जो कोरस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स होते हैं, कोरस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स होते हैं बच्चों, वो क्या होते हैं, प्रोपोर्शनल होते हैं। प्रोपोर्शनल का मतलब इन तीनों का रेशियो क्या है, सेम है। तो अब देखो क्वेश्चन फर्स्ट, इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। ए और बी वेक्टर आपको कोलिनियर गिवन है, तो बताओ क्या बी वेक्टर को lambda times of A vector लिखा जा सकता है? बिल्कुल लिखा जा सकता है ना। क्या ए वेक्टर को प्लस माइनस बी लिखा जा सकता है? बिल्कुल लिखा जा सकता है ना, क्योंकि ये वही तो बात है भाई, ए वेक्टर बी वेक्टर के इक्वल भी हो सकता है या A vector minus B vector के होगा, तो वो स्केलर मल्टीपल ही, ये इसका वन टाइम्स है, ये इसका माइनस वन टाइम्स है, ये भी ट्रू है आपकी। इसमें कहता है the respective components of A vector and B vector are proportional, ये भी ट्रू है, प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर नॉट प्रोपोर्शनल ये लिखता है ना आपके एग्जाम के अंदर तो वो फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि मैंने बताया ना ये प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर आपको कोई कहे नहीं होते तो वो गलत कह रहा है। इसमें कहता है, अब ये डी इंपॉर्टेंट है, देखो मैं नेक्स्ट पेज पे दोबारा करके दिखाता हूँ आपको ये statement, both vectors have same direction but different magnitude. कहता है ए वेक्टर और दो वेक्टर कोलिनियर वेक्टर है, इनकी डायरेक्शन कहता है सेम होनी चाहिए लेकिन डिफरेंट मैग्नीट्यूड होना चाहिए। मैं कहता हूँ फॉल्स है। कोलिनियर वेक्टर के लिए किसी ने ये फिक्स नहीं किया कि उनकी डायरेक्शन सेम होना जरूरी है। Direction same it is not compulsory, ये कंपलसरी नहीं है बच्चों कोलिनियर वेक्टर के लिए। मैंने आपको बहुत डिटेल के अंदर समझाया हुआ है कि अगर मान लो ये वेक्टर ए वेक्टर है और ये वेक्टर आपका क्या है बच्चों, बी वेक्टर है, है ना, और ये दोनों लाइन मान लो इसकी लाइन ऑफ सपोर्ट क्या है बच्चों, एल वन है और इसकी सपोर्ट लाइन क्या है, एल टू है। अगर ये दोनों लाइनें पैरेलल है, सपोर्ट है ना, इन दोनों की सपोर्ट पैरेलल है, तो ए वेक्टर और बी वेक्टर भी क्या होंगे, पैरेलल होंगे, या ए वेक्टर और बी वेक्टर कोलिनियर होंगे। कोलिनियर या पैरेलल का एक ही मतलब होता है ना, पैरेलल वेक्टर कह लो या कोलिनियर वेक्टर कह लो, वेक्टर की दुनिया में दोनों का एक ही मतलब है। ये कहता है दोनों की दोनों की सेम डायरेक्शन है। मैं कहता हूँ यहाँ पे मैंने प्रूव कर दिया कि डायरेक्शन डिफरेंट अपोजिट होने पर भी ये वेक्टर कोलिनियर है, तो ये ऑप्शन क्या आ गया, फॉल्स, बट डिफरेंट मैग्नीट्यूड। अच्छा ये कहता है मैग्नीट्यूड डिफरेंट होना चाहिए, मैं कहता हूँ नहीं। अगर मैं ये कह लूँ कि ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है, ये लो डायरेक्शन भी अपोजिट कर ली और इनका मैग्नीट्यूड भी मैंने क्या कर दिया, सेम कर दिया, तब भी ये वेक्टर क्या कहलाते हैं, कोलिनियर कहलाते हैं। जरूरी थोड़ी है कि डिफरेंट मैग्नीट्यूड होना चाहिए, सेम मैग्नीट्यूड के वेक्टर भी कोलिनियर हो सकते हैं। ठीक है, तो ये नाइनटीन्थ क्वेश्चन का ये वाला ऑप्शन डी ऑप्शन क्यों फॉल्स है ये मैंने बता दिया। अगर यहाँ पे नोट लिखा हुआ है किसी बुक में तो सही कर लो, ये नोट हटा दो। अगर ये नोट लिखना चाहते हो तो ये सी और डी दोनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे आपके, फॉल्स हो जाएंगे। तो ये चीज़ें आपको कब पता लगेगी, जब आप कोलिनियर वेक्टर को बिल्कुल डिटेल के अंदर, जब मैंने आपको Introduction Lecture के अंदर समझाया है कि कोलिनियर वेक्टर क्या होते हैं, हर एक चीज़ का डायग्राम बना बना के आपको समझाया ताकि आपके दिमाग में रहे चीज़ें कि डायरेक्शन के बारे में क्वेश्चन पूछ ले, मैग्नीट्यूड के बारे में क्वेश्चन पूछ ले, कुछ भी पूछ ले, आप बहुत आसानी से उसका आंसर दे दोगे, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी Exercise10.2 कंप्लीट हमने कर लिया। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय, टेक केयर।